नमस्कार सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से agri coaching by Vikas sir परिवार में हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग रोज़ agriculture के बेहतरीन प्रश्नों के साथ मुलाकात करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि कृषि विज्ञान से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे आईसीआर हो, BHU, AFO, IBPS, TGT, PGT, UP CTET, जो भी इस तरीके के एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी से संबंधित प्रश्नों को हम रोजाना लेकर आते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी आप लोग हमारे चैनल से जुड़े हैं सबका हम agri coaching by Vikas sir परिवार में स्वागत करते हैं। आज की जो हमारी क्लास रहने वाली है वो यानी कि सरसों के बारे में हम आज आप लोगों को पढ़ाएंगे। सरसों के कुछ सामान्य जानकारी पहले हम इसके बारे में दे देते हैं। सरसों यानी कि राजस्थान की प्रमुख तिलहनी फसल इसको कहा जाता है, ठीक है। राजस्थान की प्रमुख तिलहनी फसल है, ये आपको याद होना चाहिए। उसके बाद बात कर लेते हैं इसका बॉटनिकल नेम क्या है। तो बॉटनिकल नेम इसका हो जाएगा ब्रेसिका स्पीसीज इसको कहा जाता है, ठीक है। ब्रेसिका स्पीसीज कहा जाता है क्योंकि कई प्रकार की सरसों पाई जाती है, जैसे काली सरसों, पीली सरसों और भूरी सरसों, ठीक है। पीली सरसों जो होती है उसको कहते हैं यानी कि ब्रेसिका, ब्रेसिका स्पीसीज वैरायटी जो होती है येलो होती है। ब्रेसिका स्पीसीज वैरायटी जो होती है ये हो जाएगी ब्राउन मस्टर्ड, ठीक है। इस प्रकार से इसके नाम होते हैं। तो इसका उत्पत्ति स्थान की बात कर लेते हैं तो उत्पत्ति स्थान सरसों का चीन हो जाएगा, ठीक है, चीन हो जाएगा इसका उत्पत्ति स्थान। अब इसकी फैमिली की बात कर लेते हैं तो इसकी फैमिली हो जाएगी यानी कि क्रूसीफेरी, ठीक है। क्या हो जाएगी? क्रूसीफेरी, या इसको कह सकते हैं ब्रेसिकेसी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ब्रेसिकेसी के नाम से भी इसको जाना जाता है। और भारतीय जो सरसों होती है, ठीक है, भारतीय जो सरसों होती है उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो उसको हम काली सरसों के नाम से जानते हैं, लेकिन उसका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा ब्रेसिका जुन्सिका, ठीक है। क्या हो जाएगा? ब्रेसिका जुन्सिया कहा जाता है उसको, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। ब्रेसिका जुन्सिया कहा जाता है। इसको राया के नाम से जाना जाता है, लाहा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको याद होना चाहिए। और सरसों का जो तेल होता है हृदय लोग हृदय रोगियों के लिए ये नुकसानदायक होता है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर एरोसिक एसिड की मात्रा अधिक पाई जाती है। और सरसों में जो तीखापन होता है ये आइसोथायोसाइनेट के कारण होता है। और सरसों में तेज तीखापन और सरसों में सरसों के तेज तेल खराब होना होने के कारण किसके कारण होता है ये भी आपको याद होना चाहिए। सरसों का जो तेल खराब हो जाता है वो सीनी ग्रीन के कारण खराब हो जाता है, ठीक है, सीनी ग्रीन के कारण खराब हो जाता है। और सरसों के जो तीखापन होता है वो भी सीनी ग्रीन के कारण ही होता है। तो ये सब सामान्य जानकारी थी, ये सब आपको याद होनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारे स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है, निम्नलिखित में से भारतीय सरसों का वानस्पतिक नाम क्या है? ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस, दूसरा है ब्रेसिका जुन्सिया, तीसरा है ब्रेसिका नाइग्रा, चौथा ऑप्शन है इरुका सेटाइवा। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बात कर लेते हैं इरुका सेटाइवा के। तो ये हो जाएगा, यानी कि इसको तारा मीरा कहा जाता है, ठीक है, तारा मीरा कहा जाता है। ये भी एक तिलहनी फसल है, इसको रॉकेट क्रेस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, रॉकेट क्रेस के नाम से भी इसको जाना जाता है, ये ये भी आपको याद होना चाहिए। बात कर लेते हैं ब्रेसिका नाइग्रा। ब्रेसिका नाइग्रा जो होता है ये हमारे हो जाएगी बनारसी राई, ठीक है, इसको किस नाम से जानते हैं? बनारसी राई के नाम से भी जानते हैं, ये आपको याद होना चाहिए। और एक और इसका उपनाम है, इसको काली सरसों के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, काली सरसों के नाम से भी इसको जाना जाता है, ये आपको याद होना चाहिए। ब्रेसिका जुन्सिया की बात कर लेते हैं तो ब्रेसिका जुन्सिया जो है ये हमारी भारतीय सरसों का बॉटनिकल नेम है, ठीक है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं ए ऑप्शन जो है ब्रेसिका कंपेस्टिस, तो ये हो जाएगा, यानी कि ब्रेसिका कंपेस्टिस वेराइटी जो होती है ये येलो भी हो सकती है, ठीक है, येलो जो सरसों होती है येलो कह सकते हैं, या ब्रेसिका कंपेस्टिस वेराइटी ब्राउन, ठीक है, या ब्राउन कह सकते हैं, इस प्रकार की। तो हमारा ए ऑप्शन यहाँ, बी ऑप्शन है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन राइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर दो स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से सरसों की कुल संबंधित है, ठीक है, सरसों की फैमिली बताना है, कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है सरसों, लेगुमिनेसी, ग्रेमिनी, क्रूसीफेरी या कंपोजिटी, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप लोगों को पीछे बता चुके हैं सरसों जो है ये क्रूसीफेरी से बिलोंग करता है, ठीक है, क्रूसीफेरी कह सकते हैं, या इसका एक और फैमिली है उसको ब्रेसिकेसी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ब्रेसिकेसी या क्रूसीफेरी के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ कंपोजिटी जो है ये गेंदा का हो जाएगा, ठीक है, गेंदा जो फ्लावर होता है उसका एक फैमिली है। उसके बाद बात कर लेते हैं ग्रेमिनी के बारे में। आप लोग जानते हैं अनाज वाली जितनी क्रॉपें होती हैं उनकी फैमिली ग्रेमिनी हो जाएगी, ठीक है। और लेग्यूमिनेसी में जो दलहनी फसलें होती हैं, ठीक है, चाहे आप सोयाबीन हो, मूंगफली हो, ये सब लेग्यूमिनेसी फैमिली में आती हैं। तो सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर।
क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों का परीक्षण भार होता है, ठीक है, आपको बताना है सरसों का परीक्षण भार कितना होता है। परीक्षण भार किसे कहते हैं? एक हज़ार दाने के भार को या एक हज़ार बीज को जो वेट होता है उसको क्या कहा जाता है? परीक्षण भार कहा जाता है। ये आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पर सरसों का परीक्षण भार कितना होगा? तीन से पाँच ग्राम या पच्चीस ग्राम, बहत्तर ग्राम या चौंतीस से छत्तीस ग्राम। तो बात कर लेते हैं तीन से पाँच ग्राम जो आंसर दे रहे हैं वो लोग करेक्ट आंसर दे रहे हैं, ठीक है। ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीस ग्राम जो होता है ये धान का होता है, ठीक है, किसका होता है? धान का परीक्षण भार होता है। बहत्तर ग्राम किसका हो जाएगा? कपास की जो फसलें होती हैं उनका परीक्षण भार हो जाएगा, बहत्तर ग्राम के आसपास हो जाएगा। चौंतीस ग्राम भी आप याद रखेंगे मूंग का, ठीक है, मूंग का जो होता परीक्षण भार ये चौंतीस से लेकर छत्तीस ग्राम होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। दोस्तों यदि आपको agriculture के किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेना है तो आप लोग चैनल को ईमानदारी के साथ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है निम्नलिखित में से सरसों का फल का प्रकार बताना है, ठीक है। इसमें क्या बताना है? सरसों का फल का प्रकार क्या है? कैरियोप्सिस है, पॉड है, कैप्सूल है, सिलिकुआ है। तो बात करते हैं कैरियोप्सिस का। कैरियोप्सिस जो हो जाएगा, जितनी भी अनाज वाली फसलें हो जाएंगी उनका जो फल का प्रकार होता है कैरियोप्सिस होता है, ये ध्यान देंगे। पॉड जो होता है यानी कि दलहनी जो फसलें होती हैं, ठीक है, दलहन वाली, उनका फल का प्रकार क्या हो जाएगा? पॉड होता है। कैप्सूल की बात कर लेते हैं तो अरंडी का भी फल का प्रकार कैप्सूल होता है। आंवला का फल का प्रकार भी क्या होता है? कैप्सूल होता है। उसके बाद अफीम का फल का प्रकार भी क्या होता है? ये भी कैप्सूल होता है। उसके बाद बात करते हैं भिंडी का। भिंडी का फल का फल का जो प्रकार होता है ये भी कैप्सूल होता है। सिलिकुआ यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। सरसों का फल का फल का प्रकार क्या हो जाएगा? सिलिकुआ हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। क्वेश्चन नंबर पाँच आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कर रहा है निम्नलिखित में से सरसों की किस्म नहीं है। इसमें से बताना सरसों की किस्म कौन सी नहीं है। बायो नौ सौ दो, वरुणा, वसुंधरा, टी उनचास, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बायो 902 जो यहाँ पर दिया है इसको पूसा जय किसान के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, पूसा जय किसान भी कहा जाता है। ये काफ़ी फेमस वैरायटी है सरसों की, तो ये आपको याद होना चाहिए। इसको जैव प्रौद्योगिकी द्वारा विकसित किया गया है, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन बन ही जाता है, ठीक है, तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं वरुणा। वरुणा को एक उपनाम और है, टी फिफ्टी नाइन इसको कहा जाता है, ठीक है, ये भी सरसों की किस्म है। वसुंधरा ये भी सरसों की किस्म है। तो हमारा डी ऑप्शन यहाँ पर इनकरेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। टी फोर्टी नाइन जो है ये किसकी किस्म है? ये सोयाबीन की किस्म है, ठीक है, किसकी किस्म हो जाएगी? सोयाबीन की किस्म है, ये आपको याद होना चाहिए। सोयाबीन की कुछ और किस्में हैं जैसे गौरव को याद कर लेंगे, मोनेटा को याद कर लेंगे, ठीक है, मोनेटा को याद कर लेंगे, अलंकार को याद कर लेंगे, ठीक है, अलंकार को याद कर लेंगे, और इसके साथ अंकुर को भी याद कर लेंगे, ठीक है। ये सब जितनी भी किस्में हैं, एक आती है शिवालिक, ठीक है, एक आती है शिवालिक, ये भी काफ़ी अच्छी किस्में हैं। ये सब जितनी किस्में बता रहे हैं ये सब सोयाबीन की किस्में हो जाएंगी। तो डी ऑप्शन यहाँ पर हमारे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। टी फोर्टी नाइन जो किस्म है ये हो जाएगी सोयाबीन की। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पर। क्वेश्चन नंबर छः आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों में तेल की मात्रा पाई जाती है छियालीस से बावन परसेंट, पैंतालीस परसेंट, बीस परसेंट, तैंतीस से पैंतीस परसेंट। तो बात कर लेते हैं छियालीस से बावन परसेंट जो पाई जाती है तेल की मात्रा, यानी कि पचास से लेके बात करें चौवन प्रतिशत तक ये तिल के अंदर तेल की मात्रा पाई जाती है, ठीक है। पैंतालीस परसेंट की बात करें तो मूंगफली के अंदर जो तेल की मात्रा पाई जाती है वो पैंतालीस परसेंट के लगभग पाई जाती है, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। बीस परसेंट की बात कर लेते हैं तो बीस परसेंट जो तेल तेल की मात्रा है ये पाई जाती है सोयाबीन के अंदर, ठीक है, सोयाबीन के अंदर बीस परसेंट तेल की मात्रा पाई जाती है। यहीं पर प्रोटीन की मात्रा की बात करें चालीस से लेकर बयालीस प्रतिशत तक प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है किसमें, सोयाबीन के अंदर। उसके बाद बात कर लेते हैं तैंतीस परसेंट यहाँ पर दिया है तो तैंतीस पर तैंतीस से लेकर पैंतीस परसेंट या चौंतीस परसेंट ये हो जाएगा सरसों के अंदर, ठीक है। और यहाँ पर पैंतीस परसेंट दिया है तो ये हो जाएगा तारा मीरा, ठीक है, तारा मीरा इसके अंदर तैंतीस से लेके यानी कि पैंतीस से लेके बात करें सैंतीस परसेंट तक ये तारा मीरा के अंदर पाई जाती है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। क्वेश्चन नंबर सात आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों का प्रथम हाइब्रिड किस्म कौन सी है, ठीक है, एच फोर या आई सी पी एच आठ या N R C H B पाँच सौ छः या एच बी वन। बात कर लेते हैं एच फोर जो है ये सी टी पटेल द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा, सी टी पटेल द्वारा कपास की प्रथम हाइब्रिड किस्म है, ठीक है, ये आपको याद रखेंगे। इन सी टी पटेल द्वारा विकसित की गई थी कपास की प्रथम हाइब्रिड किस्म एच फोर, ठीक है। आई सी पी एच आठ जो है ये अरहर की प्रथम संकर किस्म है, इसको आप को याद होना चाहिए। N R C H B पाँच सौ छः ये हो जाएगी फर्स्ट संकर किस्म, ठीक है, फर्स्ट संकर किस्म किसकी, सरसों की, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए, अच्छी किस्म है। और ये कहाँ से निकाली गई थी, डी आर एम आर, ठीक है, ये कहाँ पर है, सेवर, यानी कि सरसों अनुसंधान संस्थान सेवर भरतपुर में, यहाँ सर यहाँ से इसको निकाली गई थी, ठीक है, भरतपुर से निकाली गई थी, जो कि राजस्थान के अंदर स्थित है। एच बी वन ये किसकी हाइब्रिड किस्म है, तो ये बाजरा की प्रथम हाइब्रिड किस्म है, ये, ये भी आपको याद होना चाहिए। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी ऑप्शन एकदम राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर।
क्वेश्चन नंबर आठ आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है, सरसों की बुआई का उचित समय क्या है? मध्य सितंबर से लेकर मध्य अक्टूबर, मध्य नवंबर से लेकर मध्य दिसंबर, मध्य अगस्त से लेकर मध्य सितंबर या मध्य दिसंबर से लेकर मध्य जनवरी। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप लोग जानते होंगे कि सरसों जो है ये रबी सीजन की तिलहनी फसल है, ठीक है, ये आपको याद होनी चाहिए, तिलहनी फसल है रबी सीजन की। तो इसकी जो बुआई करेंगे यानी कि सितंबर से लेकर अक्टूबर के महीने में इसकी बुआई करते हैं, ठीक है। अगर पाला का प्रभाव अधिक पड़ रहा है, सरसों नुकसान से नुकसान हो रहा है, तो इसके लिए हम किसका छिड़काव करते हैं? H two S O four का छिड़काव करते हैं। कितनी मात्रा में? जीरो पॉइंट एक प्रतिशत मात्रा में स्प्रे किया जाता है। ये भी क्वेश्चन बन जाता है, पाला से बचाव के लिए किसका स्प्रे किया जाता है? H two S O four का जीरो पॉइंट वन परसेंट की दर से स्प्रे किया जाता है, जिससे पाला को रोका जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि सरसों की बुआई जो है उसका अच्छा समय जो माना गया मध्य सितंबर से लेकर मध्य अक्टूबर, ये ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर। क्वेश्चन नंबर दस आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों का सीड मल्टीप्लिकेशन रेशियो है, ठीक है, आपको बताना है सीड मल्टीप्ली मल्टीप्लिकेशन रेशियो कितना होता है, यानी कि बात करें एक बीज से कितने बीज का निर्माण होता है, ये आपको बताना है अनुपात में, एक अनुपात बीस, एक अनुपात सौ, एक अनुपात दो सौ, एक अनुपात आठ, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं एक अनुपात बीस जो है ये हो जाएगा गेहूं का, ठीक, किसका हो जाएगा? गेहूं का हो जाएगा। एक अनुपात सौ ये हो जाएगा सरसों का, ठीक है, सरसों का हो जाएगा। एक अनुपात दो, दो सौ ये हो जाएगा बाजरा का, ये आपको याद होना चाहिए। एक अनुपात आठ ये हो जाएगा मूंगफली का, ठीक है, मूंगफली का हो जाएगा, ये आपको याद होनी चाहिए। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन यानी कि एक बीज से सौ बीज का निर्माण होता है, ये आपको याद होना चाहिए। तो बी ऑप्शन राइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों का बीज दर रखते हैं चार से छः किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, बारह से पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, अस्सी से सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, सौ से एक सौ पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। तो ए ऑप्शन जो यहाँ पर है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, चार से छः किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। अगर बात कर लेते हैं सिंचित क्षेत्रों के लिए, ठीक है, सिंचित क्षेत्रों के लिए सरसों की बीज दर लगेगी ढाई से लेके तीन किलोग्राम, ठीक है, ढाई से लेके तीन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, ये आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पर चार से छः किलोग्राम हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारह से लेके पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर जो बीज दर लगेगी ये अरहर की लगेगी, ठीक है, अरहर की बीज दर इतनी लगेगी। अस्सी से सौ किलोग्राम ये तो जानते हैं, ये लगेगी गुच्छे वाली मूंगफली के लिए, ठीक है, किसके लिए? गुच्छे वाली मूंगफली के लिए, ये आपको याद होना चाहिए, गुच्छे वाली मूंगफली के लिए, मूंगफली के लिए बीज दर हो जाएगा 80 से 100 किलोग्राम। साथ ही आप या आपको याद रखना काबुली चने का भी बीज दर कितना लगता है, ये लगेगा 80 से 100 किलोग्राम, ठीक है। तो दोनों दोनों क्वेश्चन यहाँ पे तैयार हो जा रहा है, यानी कि गुच्छे वाली मूंगफली के लिए बीज दर 80 से 100 और काबुली चने का भी बीज दर 80 से 100। यहाँ पे 100 से लेके 125 जो दिया हुआ ये हो जाएगा गेहूँ और जौ के लिए, ठीक है। गेहूँ और जौ के लिए बीज दर जो हो जाएगी ये 100 से लेके 125 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो जाएगी। नॉर्मल रूप से 100 किलोग्राम गेहूं लगता है, असिंचित क्षेत्रों के लिए 125 किलोग्राम गेहूं की बीज दर लगती है, ठीक है। देरी से अगर गेहूं की बुआई कर रहे हैं तभी 125 किलोग्राम, ये आपको याद होना चाहिए। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पर। क्वेश्चन नंबर 12 आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों के लिए उपयुक्त तापमान होना चाहिए। 12 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान, 18 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान, 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान या 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि 18 से लेके 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है सरसों की, ठीक है, सरसों के लिए उपयुक्त टेम्परेचर। तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पर। क्वेश्चन नंबर 13 आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों के लिए पौधरोपण दूरी रखते हैं, यानी कि पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी कितनी रखी जाती है। पंद्रह इंटू दस सेंटीमीटर, बीस इंटू दस सेंटीमीटर, तीस इंटू दस सेंटीमीटर या पैंतालीस इंटू दस सेंटीमीटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि तीस इंटू दस सेंटीमीटर, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात करेंगे सरसों के लिए भी जो पौध पौधरोपण दूरी है वो रखते हैं तीस इंटू दस सेंटीमीटर और अधिकतर दलहनी वाली फसलों के लिए भी जो दूरी रखते हैं ये तीस इंटू दस सेंटीमीटर रखा जाता है। पैंतालीस इंटू दस सेंटीमीटर यहाँ पर दिया हुआ ये हो जाएगा डिस्टेंस राई के लिए और बनारसी राई के लिए भी, ठीक है, बनारसी राई के लिए भी ये हो जाएगी डिस्टेंस और उसके बाद काली सरसों के लिए भी ये बीज दर हो जाए, ये डिस्टेंस हो जाएगी इतनी, ठीक है, सरसों के लिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों में सफ़ेद रोली जिसको व्हाइट रस्ट कहा जाता है किसके कारण होता है, रोग कारक का नाम बताना है। एरिसाइफी क्रूसीफेरस या पेरोनोस्पोरा पैरासिटिका या अल्टरनेरिया ब्रेसी ब्रेसी की, यहाँ पर ब्रेसी नहीं रहेगा, ब्रेस्की रहेगा, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ब्रेसी की, ये आपको याद होना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं एल्ब्यूगो कैंडिडा, ठीक है, तो इन चारों में से बताइए किसके कारण होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एल्ब्यूगो कैंडिडा के द्वारा क्या होता है, सरसों के अंदर सफ़ेद रोली यानी कि व्हाइट रस्ट नामक रोग हो जाता है, ठीक है। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर एरी एरिसाइफी क्रूसीफेरी जो दिया हुआ है ये हो जाएगा पाउडरी मिल्ड्यू, ठीक है, पाउडरी मिल्ड्यू जो रोग लगता है सरसों के अंदर उसके कारण हो जाएगा। पेरानोस्पोरा पैरासीटिका जो दिया हुआ है ये हो जाएगा डाउनी मिल्ड्यू, ठीक है, ये हो जाएगा डाउनी मिल्ड्यू इसके कारण लगता है, ये आपको याद होना चाहिए।
और इसके बाद यहाँ पर अल्टरनेरिया ब्रेसिकेसी जो दिया हुआ है, ये ब्लास्ट रोग जो लगता है सरसों के अंदर, उसके कारण ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों का भंडारण कितने प्रतिशत नमी पर किया जाता है? आठ परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट या चौदह परसेंट। तो बात कर लेते हैं, अगर अनाजों का हम भंडारण कर रहे हैं तो अनाज वाली जितनी फसलें होती हैं तो उनका भंडारण हम दस से लेकर बारह परसेंटेज पर करते हैं, ठीक है। नमी कितनी होनी चाहिए? दस से लेकर बारह प्रतिशत नमी पर करते हैं अनाज वाली फसलों के लिए। अगर दलहनी वाली जितनी भी फसलें होती हैं उनका हम भंडारण कितने परसेंट पर करते हैं, यानी कि आठ से लेकर दस परसेंटेज पर कर किया जाता है। उसके बाद बात कर लेते हैं तिलहनी वाली जितनी फसलें होती हैं, तिलहनी वाली जितनी भी फसलें होती हैं उनका हम भंडारण छः से लेकर आठ प्रतिशत वाली पर करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आठ परसेंट यहाँ पर दिया हुआ है तो ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पर। क्वेश्चन नंबर सोलह आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों का आपत्तिजनक खरपतवार कौन सा हो जाएगा? यानी कि आपत्तिजनक खरपतवार उसे कहते हैं, ये जो खरपतवार होते हैं, ये जो हमारे मुख्य बीज होते हैं उनके उनसे मिलते जुलते हैं, उन्हीं के समान सेम दिखाई देते हैं, ठीक है। तो इसलिए उनको अलग करना मुश्किल हो जाता है। बीज के समान ही मुख्य जो फसल है हमारी बीज के समान ही दिखाई देते हैं, इसलिए इनको अलग करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो जैसे गेहूं में, गेहूं की फसल में गेहूंसा जो होता है खरपतवार, ये गेहूं के समान ही दिखाई देता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए ऑप्शन, गेहूं का गेहूंसा। बथुआ की बात कर लेते हैं तो बथुआ जो होती है, जितनी भी रबी वाली क्रॉप होती हैं उसके अंदर बथुआ खरपतवार न खरपतवार पाया जाता है। जैसे गेहूं के अंदर खरपतवार जो रहेगा ये बथुआ हो जाएगा। जौ के अंदर भी बथुआ खरपतवार पाया जाता है और सरसों के अंदर भी बथुआ खरपतवार पाया जाता है। बात कर लेते हैं प्याजी। प्याजी जो होती है ये प्याज के जो बीज होते हैं, नर्सरी है, उसके अंदर ये दिखाई देते हैं, ठीक है। और इसके बीज जो होते हैं प्याज के बीज के समान ही दिखाई देते हैं, मिलते जुलते हैं। और यहाँ पर सत्यानाशी जो दिया हुआ है तो ये हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये जो सत्यानाशी के बीज होते हैं ये सरसों के बीज के समान ही दिखाई देते हैं और सत्यानाशी के बीज से ही ड्रॉप्सी नामक बीमारी भी हो जाती है, ठीक है। ड्रॉप्सी नामक बीमारी जो होती है ये भी सत्यानाशी बीज के ही कारण होती है, ठीक है। इसका वैज्ञानिक नाम होता है आर्जीमोना मैक्सिकाना, ये भी आपको याद होना चाहिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है सरसों की आरा मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सरसों के अंदर मुख्य तौर पर आरा मक्खी काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है, तो इसका वैज्ञानिक नाम बताना है, तो इसका वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा। पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन देखेंगे क्या कह रहा है, एथेलिया लूजेंस प्रोमिक्सा, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा सरसों की आरा मक्खी, ठीक है, ये हो जाएगी सरसों की, सरसों की आरा मक्खी, आरा मक्खी, इसका वैज्ञानिक नाम है ये, क्या नाम हो जाएगा? एथेलिया लूजेंस प्रोमिक्सा, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर पे जो दिया हुआ है, सेकंड नंबर पर ये हो जाएगा एथेलिया लूजेंस प्रोमिक्सा, ठीक है, तो ये हो जाएगी, ये आरा मक्खी हो जाएगी। पहला ऑप्शन जो था हमारा ये हो जाएगा पुटेला जाइलोस्टेला, ठीक है, पुटेला जाइलोस्टेला ये किसका हो जाएगा? ये हो जाएगा यानी कि पत्ता गोभी और फूल, इसमें पत्ता गोभी और फूल गोभी में जो डायमंड बैक मोथ लगता है, ठीक है, जिसको diamond D M D B M कहते हैं, डायमंड बैक मोथ, ये किसके कारण लगता है? ये लगता है पुटेला जाइलोस्टेला के कारण, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थर्ड ऑप्शन की। थर्ड ऑप्शन हमारा कह रहा है लाफिस एरिसाइमी, ठीक है, ये कौन से कीट का वैज्ञानिक नाम है? तो एफिड जिसको कहते हैं, एफिड, या कह सकते हैं माहू का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है, माहू का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा, ये आपको याद होना चाहिए। उसके बाद बात कर लेते हैं फोर्थ नंबर पे जो दिया है बारगेडा हेलफेरिस क्रूसीफेरम, तो ये हो जाएगा पेंटेड बग का, ठीक है, ये हो जाएगा किसका? पेंटेड बग का, ये आपको याद होना चाहिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसमें से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा, एथेलिया लूजेंस प्रोमिक्सा, ठीक है, ये सरसों की आरा मक्खी का वैज्ञानिक नाम है, ये आपको याद होना चाहिए। तो पहला जो ऑप्शन दिया है, पहला ऑप्शन जो दिया है इसमें पुटेला जालोस्टेला, ये हो जाएगा डायमंड बैक मॉथ का, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आपके फूल गोभी और पत्ता गोभी में लगता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। क्वेश्चन नंबर 18 आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन कह रहा है सरसों की बुआई करते समय बीज की गहराई कितनी रखते हैं या कितना गहरा बोना चाहिए? दो से लेके ढाई से लेके तीन सेंटीमीटर, चार से लेके पाँच सेंटीमीटर, छः से लेके आठ सेंटीमीटर या इनमें से कोई नहीं। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि सरसों के लिए जो गहराई रखते हैं बीज के लिए वो ढाई से लेके तीन सेंटीमीटर रखते हैं। गेहूं के लिए चार से लेके पाँच सेंटीमीटर रखते हैं, ये हो जाएगा गेहूं का, इसको भी आपको याद होना चाहिए। छः से लेके आठ सेंटीमीटर की बात करें तो ये हो जाएगा चना के लिए, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा यहाँ पर राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है डी आर एम पी, ठीक है, ये स्थित है कहाँ पर है? उदयपुर में, भरतपुर में, जयपुर में या बीकानेर में, ठीक है। इसको कहते हैं डायरेक्टरेट रिसर्च मास्टर्ड रेपसीड, ठीक है। तो ये आपको बताना है, ये आर रहेगा, ठीक है, आर रहेगा, डायरेक्टरेट research mustard rapeseed कहाँ पर स्थित है? तो ये आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसकी स्थापना की बात कर लेते हैं तो इसकी स्थापना अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, ठीक है। तो उस समय इसका नाम था N R C R M, ठीक है। इसको बोलते हैं national research centre rapeseed mustard, ठीक है। इसके रूप में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन बाद में 2009 में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया था, डी आर एम आर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ ये कहाँ पर है, सेवर भरतपुर में, ठीक है, सेवर भरतपुर राजस्थान में स्थित है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पर। क्वेश्चन नंबर 20 जो कि आज के वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन कह रहा है सरसों की कटाई का उपयुक्त समय क्या होता है, जनवरी से फरवरी या फरवरी से मार्च, अप्रैल से मई या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट देख लेते हैं आंसर क्या हो सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फरवरी से मार्च में इसकी कटाई करते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जितने लोग वीडियो देख रहे हैं सभी लोगों को धन्यवाद।